Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel StudyGlows पर। मैं हूं डॉक्टर मोनिका और आज हम 3 मार्च से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन पर डिस्कशन करने वाले हैं और क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट होते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगी। और ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको क्विज अवेलेबल हो जाएगी और इस लेक्चर की pdf भी आपको यहाँ मिल जाएगी। ये आपके लिए आज का मोटिवेशनल कोट है। विकल्प मिलेंगे बहुत मार्ग भटकाने के लिए, संकल्प एक ही काफी है मंजिल तक जाने के लिए। तो इसी मोटिवेशनल कोट के साथ में हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। फर्स्ट क्वेश्चन है, Who has become the new chairman of the Executive Committee of National Assessment and Accreditation Council? राष्ट्रीय मूल्यांकन और प्रत्यायन परिषद की कार्यकारी समिति के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये बने हैं भूषण पटवर्धन बने हैं। ए इसका करेक्ट आंसर होगा। डिटेल से हम इस समिति के बारे में बात करें तो विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने शिक्षाविद और अनुसंधान वैज्ञानिक प्रोफेसर भूषण पटवर्धन को राष्ट्रीय मूल्यांकन और प्रत्यायन परिषद बेंगलुरु की कार्यकारी समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया है। और प्रोफेसर पटवर्धन वर्तमान के अंदर आयुष मंत्रालय भारत सरकार द्वारा नामित एक राष्ट्रीय शोध प्रोफेसर है और interdisciplinary school of health sciences Savitribai Phule Pune विश्वविद्यालय में एक प्रतिष्ठित प्रोफेसर है। और एनएएसी 5 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को यूजीसी द्वारा स्थापित एक स्वायत्त निकाय है जिसके संस्थापक और अध्यक्ष प्रोफेसर राम रेड्डी और इससे पहले निदेशक के रूप में प्रोफेसर अरुण निगावेकर है। और जो एनएएसी है इन संस्थानों की गुणवत्ता की स्थिति का आकलन करने के लिए कॉलेजों, विश्वविद्यालयों या अन्य मान्यता प्राप्त संस्थानों जैसे उच्च शिक्षण संस्थानों का मूल्यांकन और मान्यता प्रदान करता है। और इसके अध्यक्ष कौन बन गए हैं? अब भूषण पटवर्धन बन गए हैं। चलिए टॉप 5 नेशनल रिक्रूटमेंट की अब हम बात कर लेते हैं। New deputy chief of army staff of the Indian army, तो ये बने हैं चनीरा बंसी पोनप्पा बने हैं। New chairman of Andhra Pradesh public service commission, तो ये बने हैं गौतम सवांग बने हैं। The new director of the National Council of Education Research and Training, तो ये बने हैं दिनेश प्रसाद सकलानी बने हैं। New chairman of University Grants Commission, तो ये बने हैं एम जगदीश कुमार बने हैं। और जो भारतीय दिवाला एवं ऋण शोधक अक्षमता बोर्ड आईबीबीआई के नए जो अध्यक्ष है ये कौन बने हैं? रवि मित्तल बने हैं। तो ये आप ध्यान रखिएगा। सेकेंड नंबर क्वेश्चन है, which multinational technology company has launched Play Pass subscription for Android device users in India? किस बहुराष्ट्रीय प्रौद्योगिकी कंपनी ने भारत में एंड्रॉइड डिवाइस उपभोक्ताओं के लिए प्ले पास सब्सक्रिप्शन को लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया गया है गूगल के द्वारा। बी इसका करेक्ट आंसर होगा। डिटेल से हम इस सब्सक्रिप्शन के बारे में बात करें तो गूगल ने भारत में प्ले पास सब्सक्रिप्शन सेवा शुरू करने की घोषणा की है, जो एंड्रॉयड डिवाइस उपभोगकर्ताओं को विज्ञापनों, इन ऐप खरीदारी और अग्रिम भुगतान के बिना हजार से अधिक एप्लीकेशन और गेम तक पहुँच प्रदान करेगा। जो प्ले पास है ये वर्तमान के अंदर 90 देशों के अंदर अवेलेबल है। इसके अंदर जो उनसठ देश है वो डेवलपर से इकतालीस श्रेणियों में हजार प्लस शीर्षकों का एक उच्च गुणवत्ता और क्यूरेटेड संग्रह पेश करेगा, जिसके अंदर जो भारत है ये भी इंक्लूड होगा। और प्ले पास उपभोगकर्ताओं को Jungle Adventures, World Cricket Battle 2 और मॉन्यूमेंट वैली जैसे प्रसिद्ध खेलों के साथ साथ यूटर, यूनिट कन्वर्टर और audio lab, photo studio pro, Kingdom Rush Frontiers TD जैसे अन्य ऐप्स तक पहुँच प्रदान करने वाला है। चलिए गूगल की बात हो रही है तो Google is an American multinational technology company और ये एस्टेब्लिश हुई थी 4 सितंबर 1998 को। इसका हेडक्वार्टर कैलिफोर्निया यूएसए के अंदर है। इसके फाउंडर है सर्गेई ब्रिन और लैरी पेज। सीईओ है सुंदर पिचाई और जो सीएफओ है यह है Root Parekh. Third number question है, who has become the first Indian player to win a silver medal in the individual category of the World Para Archery Championship 2022? विश्व पैरा तीरंदाजी चैंपियनशिप 2022 के व्यक्तिगत वर्ग में रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी कौन बन गई है? तो ये बन गई है पूजा जातिया बन गई है। बी इसका करेक्ट आंसर होगा। डिटेल से हम इसके बारे में बात करें तो पैरा आर्चर पूजा जातियान ने इतिहास रच दिया है, क्योंकि वह दुबई संयुक्त अरब अमीरात में पैरा वर्ल्ड चैंपियनशिप के एक व्यक्तिगत वर्ग में रजत जीतने वाली पहली भारतीय बन गई है और वह फाइनल में इटली की पेट्रिली विंसेजा से हार गई और रजत पदक से संतुष्ट हुई। भारत ने अपने अभियान का अंत दो रजत पदकों के साथ में किया है, जो देश के लिए ये पहला था। चलिए टॉप फाइव फेमस वुमेन्स के बारे में हम बात कर लेते हैं। Who become the first woman president of Mountaineering Foundation? तो ये बनी है हर्षवंती बिष्ट बनी है। Who become the first Chinese woman to walk in space? तो ये है Wang Yaping. The first Indian woman footballer to be awarded the country's fourth best civilian award Padma Shri award, तो ये किसे मिला है? ओइनम बेमबेम देवी को दिया गया है। Who become the first Indian female player to win silver in World Wrestling Championship 2021? तो ये किसको दिया गया है? अंशु मलिक को दिया गया है। Sarah Taylor has become the first female coach of men's franchises cricket from which country? तो ये है इंग्लैंड। फोर नंबर क्वेश्चन है, who has become the new MD and CEO of LIC mutual fund? LIC mutual fund के नए एमडी और सीईओ कौन बने हैं? तो ये बने हैं टीएस रामाकृष्णन बने हैं।
कंपनी की विज्ञप्ति के अनुसार एलआईसी म्यूचुअल फंड ने टीएस रामाकृष्णन को अपना प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी घोषित किया है और रामाकृष्णन के मार्च 2022 से कार्यभार संभालने की उम्मीद है और उनके पद पर रामकृष्णन इससे पूर्व पूर्णकालिक निदेशक और सीईओ दिनेश पांगेट का स्थान लेने वाले हैं और रामाकृष्णन को एलआईसी और उसकी सहायक कंपनियों, सहयोगी कंपनियों में चौंतीस से अधिक जो वर्षों का इनको अनुभव है और ये 28 अप्रैल 2021 को एलआईसी म्यूचुअल फंड एएमसी में शामिल होने वाले हैं। तो जो एलआईसी म्यूचुअल फंड है, इसके नए एमडी और सीईओ कौन बन गए हैं? टीएस रामाकृष्णन बन गए हैं। चलिए top five MD and CEO की अब हम बात कर लेते हैं। New CEO of national e governance division तो ये कौन बने हैं? अभिषेक सिंह बने हैं। MD and CEO of industrial development bank of India तो ये बने हैं Rakesh Sharma. New president of Honda cars India तो ये कौन बने हैं? तकुया त्सुमुरा को बनाया गया है। New MD and CEO of Air India तो ये बने हैं इलकर आइची बने हैं। New CEO of electrical energy company Adani power तो ये बने हैं शेर सिंह भी खयालिया बने हैं। तो ये अभी रिसेंटली अपॉइंटमेंट हुए हैं, ये आप थोड़ा ध्यान रखिएगा। फाइव नंबर क्वेश्चन है when is zero discrimination day 2022 observe शून्य भेदभाव दिवस 2022 कब मनाया गया है? तो ये मनाया जाता है एक मार्च को मनाया जाता है। शून्य भेदभाव दिवस हर साल एक मार्च को मनाया जाता है और ये क्यों मनाया जाता है इसके बारे में हम डिटेल से बात करें तो इस दिन का जो उद्देश्य है ये सभी लोगों को उनके कानून और नीतियों में बिना किसी भेदभाव के समानता, समावेश और सुरक्षा का अधिकार सुनिश्चित करना है ताकि किसी भी बाधा के बावजूद गरिमा के साथ पूर्ण जीवन जी सके। और इस बार की थीम क्या रखी गई है शून्य भेदभाव दिवस की? Remove harmful laws, create empowering laws is highlighting the urgent need to take action against unaids discriminatory laws. नुकसान पहुँचाने वाले कानूनों को हटाएँ, सशक्त बनने वाले कानून बनाएँ, अनएड्स भेदभावपूर्ण कानूनों के खिलाफ कार्रवाई करने की तत्काल आवश्यकता पर प्रकाश डाल रहा है। और शून्य भेदभाव दिवस पहली बार 1 मार्च 2014 को मनाया गया था और अनएड्स के दिसंबर 2013 में विश्व एड्स दिवस पर अपना शून्य भेदभाव अभियान शुरू करने के बाद बीजिंग में अनएड्स के कार्यकारी निदेशक द्वारा शुरू किया गया था। तो ये कब मनाया गया है शून्य भेदभाव दिवस? एक मार्च को ये मनाया जाता है, ठीक है। चलिए टॉप फाइव डेज के बारे में अब हम बात कर लेते हैं जो रिसेंटली हमने मनाए थे। तो international day of human fraternity हमने कब मनाया था? चार फरवरी को ये मनाया जाता है। वर्ल्ड कैंसर डे चार फरवरी को मनाया जाता है। वर्ल्ड लेप्रोसी डे तीस जनवरी को मनाया जाता है। डेटा प्राइवेसी डे हमने मनाया है अट्ठाईस जनवरी को।
इंटरनेशनल कस्टम्स डे मनाया जाता है 26 जनवरी को। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, recently when Jan Aushadhi day week has started. हाल ही में जन औषधि दिवस सप्ताह कब से शुरू हुआ है? तो ये शुरू हुआ है एक मार्च से। बीस का करेक्ट आंसर होगा। रसायन और उर्वरक मंत्रालय एक मार्च से सात मार्च 2022 तक जन औषधि दिवस का आयोजन करेगा और सात मार्च 2022 को चौथा जन औषधि दिवस मनाया जाएगा। और चौथे जन औषधि दिवस की जो थीम है ये क्या रखी गई है? जन औषधि जन उपयोगी। इस बार की थीम रखी गई है। सरकार ने मार्च 2025 के अंत तक प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्रों की संख्या को बढ़ाकर 10,500 करने का लक्ष्य भी रखा है और जेनेरिक दवाओं के उपयोग और जन औषधि परियोजनाओं के लाभों के बारे में जागरूकता पैदा करना। प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना नवंबर 2008 में भारत सरकार के रसायन और उर्वरक मंत्रालय के द्वारा शुरू की गई थी ताकि सभी को सस्ती कीमतों पर गुणवत्तापूर्ण जेनरिक दवाएं उपलब्ध कराई जा सके। तो ये कब मनाया गया है? जो ये वीक है ये एक मार्च से सात मार्च तक ये मनाया जाता है। सेवन नंबर क्वेश्चन है, who has destroyed the world's largest aircraft Maria? किसने दुनिया के सबसे बड़े विमान मारिया को तबाह कर दिया है? तो ये रसिया ने कर दिया है। सी इसका करेक्ट आंसर है। डिटेल से बात करें तो यूक्रेन पर रूसी आक्रमण, रूस ने यूक्रेन के एंटोनोव 225 कार्गो विमान नामक दुनिया के सबसे बड़े विमान को नष्ट कर दिया है और जो विमान है ये कीव के बाहर नष्ट कर दिया गया था। और हथियार निर्माता यूक्रोबोरोनप्रोम के अनुसार A N two twenty five Maria को बहाल करने में तीन बिलियन अमेरिकी डॉलर से अधिक खर्च आएगा और इसमें पांच साल से अधिक का समय लग सकता है। और विमान दुनिया के लिए अद्वितीय था और जो A N two twenty five विमान होस्टोमेल हवाई अड्डे पर स्थित था जब रूस ने 24 फरवरी 2022 को यूक्रेनी हवाई अड्डे पर हमला किया था और इसे 27 फरवरी को नष्ट कर दिया गया था। और ये जो है चौरासी मीटर लंबा था और 850 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से 250 टन माल का परिवहन भी कर सकता था। तो ये कौन सी कंट्री का था? यूक्रेन का था और जो रूस की रूस है इसके द्वारा इसे नष्ट कर दिया गया है। एट नंबर क्वेश्चन है, who has recently inaugurated industry connect 2022? हाल ही में इंडस्ट्री कनेक्ट 2022 का उद्घाटन किसने किया है? तो ये किया है डॉक्टर मनसुख मंडाविया के द्वारा। बीस का करेक्ट आंसर होगा। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण, रसायन और उर्वरक मंत्री डॉक्टर मनसुख मंडाविया ने इंडस्ट्री कनेक्ट 2022 उद्योग और अकादमिक सिनर्जी पर संगोष्ठी का उद्घाटन किया है और देश की प्रगति के लिए नवाचार और प्रौद्योगिकी के महत्व पर जोर दिया गया है और यह अधिक से अधिक उद्योग अकादमिक भागीदारी के लिए है।
बड़े पैमाने पर अभिनव उत्साह और विनिर्माण गुणवत्ता वाले उत्पाद प्रधानमंत्री के मेक इन इंडिया और मेक फॉर द वर्ल्ड के दृष्टिकोण में ये मदद करने वाला है। तो इसका जो लॉन्च किया है, ये किसने किया है? इसका उद्घाटन डॉक्टर मनसुख मंडाविया के द्वारा किया गया है। चलिए संगोष्ठी के उद्देश्य के बारे में हम बात कर लेते हैं। तो पहला उद्देश्य है अनुसंधान एवं विकास, प्रयोगशाला से उद्योग पर ध्यान केंद्रित करना है। इसका दूसरा उद्देश्य है पेट्रोकेमिकल सेक्टर में मानव पूंजी के लिए स्किल गैप एनालिसिस करना है। एक अन्य उद्देश्य उद्योग कनेक्ट की सहायता से स्वदेशी प्रौद्योगिकी और आत्मनिर्भर CIPET प्रदान करके आत्मनिर्भर भारत का समर्थन करना है। अंतिम उद्देश्य है इस क्षेत्र के लिए उद्योग और शिक्षाविदों के बीच समन्वय स्थापित करने के लिए प्रौद्योगिकी विकास बोर्ड की सहायता से प्रौद्योगिकी का समर्थन करना इसका उद्देश्य है। नाइन नंबर क्वेश्चन है, where was the DST CII India Singapore technology summit 2022 held recently? हाल ही में DST CII Bharat Singapore प्रौद्योगिकी शिखर सम्मेलन 2022 कहाँ हुआ है? तो ये हुआ है न्यू दिल्ली के अंदर। ए इसका करेक्ट आंसर होगा। विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के साथ साझेदारी में भारतीय उद्योग परिसंघ नई दिल्ली ने 23-24 फरवरी 2022 को DST CII प्रौद्योगिकी शिखर सम्मेलन के 28वें संस्करण की मेजबानी की है और सिंगापुर इस वर्ष के प्रौद्योगिकी शिखर सम्मेलन का भागीदारी देश है और जो प्रौद्योगिकी शिखर सम्मेलन है ये दो दशकों से अधिक की अवधि में द्विपक्षीय प्रौद्योगिकी साझेदारी के निर्माण और सुधार के लिए महत्वपूर्ण अवसर प्रदान करने में बहुत महत्वपूर्ण रहा है। तो ये कहाँ हुआ है? दिल्ली के अंदर हुआ है। और ये जो प्रौद्योगिकी शिखर है, इस सम्मेलन में बातचीत को और बेहतर बनाने के लिए सही मंच प्रदान करेगा और व्यापार और निवेश क्षेत्रों में अधिक अवसरों का पता लगाने और द्विपक्षीय सहयोग को उत्पन्न करने में ये मदद करने वाला है। और जो समिट का फोकस है ये स्मार्ट सिटीज, स्पेस इंडस्ट्रीज 4.0 और advance engineering, health care, precision medicine आदि बनाना होगा। टेन नंबर क्वेश्चन है, where has Bank of Maharashtra launch project bank Sakhi? Bank of Maharashtra ने कहा प्रोजेक्ट बैंक सखी लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया गया है ओडिशा के अंदर। बीस का करेक्ट आंसर होगा। सार्वजनिक क्षेत्र के ऋणदाता बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने ऑनलाइन बैंक खाता खोलने के लिए महाग्राम और Sunivesh India finance services private limited के सहयोग से ओडिशा में प्रोजेक्ट बैंक सखी जो शुरू करने की घोषणा की है। और ये बैंक खाते खोलने के लिए ओडिशा के लोगों को घर-घर और परेशानी मुक्त पहुंच प्रदान करेगा। ओडिशा के लोग हमारी अभिनव ग्राहक अनुकूल वित्तीय सेवाओं का उपयोग कर रहे हैं और डिजिटल और भौतिक टच पॉइंट्स में सर्वश्रेष्ठ ग्राहक अनुभव का उपयोग कर रहे हैं। अपने भौतिक वितरण चैनलों के अलावा बैंक अपने ग्राहकों को निर्बाध बैंकिंग सेवाओं तक पहुंचने के लिए mobile banking, internet banking, AEPS, ATM debit card 24 into seven ग्राहक सेवा केंद्र जैसे विभिन्न डिजिटल प्लेटफॉर्म प्रदान करता है। और जो बैंक ऑफ़ महाराष्ट्र की बात की जाए तो हेडक्वार्टर कहाँ है? पुणे के अंदर है। और इसके सीईओ है ए एस राजीव और ये एस्टेब्लिश्ड हुआ था 16 सितंबर 1935 को। चलिए कल के जो एमसीक्यू है जल्दी से हम इन्हें रिवाइज कर लेते हैं। फ़र्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड की नई अध्यक्ष कौन बनी है? तो जो सेबी की नई अध्यक्ष बनी है, यह बनी है माधवी पुरी बुच बनी है। ए इसका करेक्ट आंसर होगा। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, भारतीय भाषाओं के प्रचार पर ज़ोर देने के लिए भाषा सर्टिफिकेट सेल्फी अभियान को किस मंत्रालय ने शुरू किया है? तो ये शुरू की गई है मिनिस्ट्री ऑफ़ एजुकेशन के द्वारा। बीस का करेक्ट आंसर होगा। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2022 कब मनाया गया है? तो ये 28 फरवरी को मनाया जाता है। डी इसका करेक्ट आंसर है। फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, मास्को वुशु स्टार्स चैंपियनशिप 2022 के जूनियर टूर्नामेंट में भारतीय वुशु खिलाड़ी सादिया तारिक ने कौन सा पदक जीता है? तो इन्होंने जीता है gold medal. Five number question है, प्रतिष्ठित बोल्ट्समान पदक से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं दीपक धर बन गए हैं। बीस का करेक्ट आंसर होगा। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, उड़ान एक मजदूर बच्चे की नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक है मिथिलेश तिवारी, इसके लेखक है डी इसका करेक्ट आंसर होगा। सेवन नंबर क्वेश्चन है, टेनिस टूर्नामेंट मैक्सिकन ओपन 2022 जिसको क्या बोलते हैं, अकापुल्को खिताब भी बोलते हैं, ये किस खिलाड़ी ने जीता है? तो ये जीता है राफेल नडाल ने जीत लिया है। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। एट नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में भारत में ट्विटर की सार्वजनिक नीति टीम का नेतृत्व किसने कौन करने वाले हैं? तो ये करेंगे समीरन गुप्ता करेंगे। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। नाइन नंबर क्वेश्चन है, कौन सा देश दुनिया के पहले पौधे से प्राप्त कोविड 19 वैक्सीन को मंजूरी दी है? तो ये मिली है कनाडा के अंदर। ए इसका करेक्ट आंसर होगा। टेन नंबर क्वेश्चन है, दुर्लभ रोग दिवस 2022 कब मनाया गया है? तो ये मनाया गया है 28 फरवरी को ये मनाया गया है। और ये था कल का StudyGlows क्वेश्चन। हाल ही में जारी भ्रष्टाचार अवधारणा सूचकांक 2021 में कौन शीर्ष पे रहा है? तो ये रहा है डेनमार्क, इसके अंदर शीर्ष पे रहा है। और डेनमार्क के साथ में न्यूजीलैंड और जो फिनलैंड है ये भी इसके अंदर शीर्ष पे रहा है। और इसके अंदर जो इंडिया है इसकी पोजीशन कौन सी है? तो इंडिया इसके अंदर 85 जो है पोजीशन पे रहा है। तो इसका करेक्ट आंसर बी होगा। और ये है आपके लिए आज का StudyGlows क्वेश्चन। हाल ही में CSIR central drug research institute ने कोरोना वायरस के ओमिक्रॉन संस्करण के परीक्षण के लिए कौन सी एक स्वदेशी किट विकसित की है? तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। ये अब हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको सारे क्वेश्चन क्विज की फॉर्मेट में मिल जाएँगे। यहाँ जाकर आप ज़्यादा से ज़्यादा उनकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। और आपको सेशन पसंद आ रहा है तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ में। और क्वेश्चन से रिलेटेड कोई भी आपके डाउट्स है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। चलिए मिलते हैं एक नए सेशन के साथ में।